अब आज के वीडियो में हम देखेंगे अरे पर बेस्ड दो प्रोग्राम्स ओके फर्स्ट प्रोग्राम जो होगा उसमें हम सिंपली यूजर से पहले अरे की साइज पूछेंगे, उसके बाद में उतने ही एलिमेंट्स हम यूजर से पूछेंगे और उन एलिमेंट्स को प्रिंट करवाएंगे। सेकंड प्रोग्राम में हम क्या करेंगे, अरे में से मैक्सिमम वैल्यू को प्रिंट करवाएंगे, मतलब हमारे अरे में सबसे बड़ी जो वैल्यू है उसको हम प्रिंट करवाएंगे। इन प्रोग्राम्स का एम बस इतना सही है कि आपका अरे का और ज़्यादा कंसेप्ट क्लियर हो जाए। प्रीवियस वीडियोस में हम अच्छी तरह से देख चुके हैं अरे को डिक्लेयर कैसे किया जाता है, डिक्लेयर करने के बाद उसको मेमोरी किस तरह से असाइन होती है, उसके बाद में उसको इनिशियलाइज किस तरह से किया जाता है, ये सारी चीज़ें हमने देखी थी। अब आज हम उनको प्रोग्राम के थ्रू समझेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट प्रोग्राम से और स्टेप बाय स्टेप हम प्रोग्राम बनाएंगे, ठीक है। अब जैसा कि मैंने आपको बताया था, सबसे पहले तो हमारा क्या आएगा, int मेन, मतलब मेन फंक्शन। अब यहाँ पे मैं हेडर फाइल्स वगैरह नहीं ले रही हूँ, ये चीज़ अंडरस्टूड है तो आप खुद उनको ले लीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, int मेन। तो यहाँ पे हमने क्या लिखा, int, और यहाँ पे हमने लिख दिया मेन, ठीक है। इसके बाद में अब हमें क्या करना है, अरे को डिक्लेयर करना है। अब जैसा कि मैंने आपको बताया था, जैसे आपके माइंड में है कि मुझे मेरी क्लास में 25 या 26 अराउंड स्टूडेंट्स हैं, मुझे उनके मार्क्स को स्टोर करना है, तो मुझे अरे चाहिए, तो आप पहले ही आप मैक्सिमम साइज स्टोर कर दीजिए। 26 से बढ़ भी सकते हैं स्टूडेंट्स, तो ऐसा नहीं कि आप ओनली 25 दे दो। तो हम क्या देंगे, मैक्सिमम साइज, हम हमें जो लगता है कि मैक्सिमम हमें इतनी साइज लग सकती है, तो वही हम अरे को डिक्लेयर करते टाइम देते हैं। अब मैं यहाँ इतनी ज़्यादा पे नहीं जा रही हूँ, तो अब मैं सपोज अरे डिक्लेयर करती हूँ क्योंकि मुझे मार्क्स को स्टोर करना है, तो मैंने दिया int और यहाँ पे क्या दिया m, मार्क्स को स्टोर करना है, आप पूरा मार्क्स दे दीजिए, ठीक है। अब मैं यहाँ पे ओनली क्या दे रही हूँ, टेन दे रही हूँ, ओके। अब मैं ये कम ही साइज़ क्यों दे रही हूँ, मैं क्योंकि पूरा जो अरे है वो कम ही साइज़ के लिए चलाना चाहती हूँ ताकि आपको पूरा कंसेप्ट समझ में आए, ओके। तो मुझे लग रहा था मुझे मैक्सिमम टेन स्टूडेंट्स की ज़रूरत है, एक छोटी सी कोचिंग है, मुझे मैक्सिमम टेन स्टूडेंट्स की ज़रूरत लग सकती है, तो मैंने यहाँ पे दिया मार्क्स और यहाँ पे टेन दे दिया, ठीक है। अब क्योंकि मुझे यहाँ पर क्या चाहिए, आ, मैं क्या चाहती हूँ कि जितनी बार अरे चलना चाहिए वो भी मैं यूज़र से पूछना चाहती हूँ, तो यहाँ पे मैंने एक एन करके क्या दे दिया, एक और वेरिएबल दे दिया। मुझे लूप के लिए क्या चाहिए, एक आई नाम का वेरिएबल भी चाहिए, तो यहाँ पे मैंने आई दे दिया, ठीक है। नाम आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो, यहाँ कोई रूल नहीं है कि यही नाम आपको देने हैं। ये हो गया हमारा। इसके बाद अब मैं क्या चाहती हूँ कि भाई कितने एलिमेंट्स, ये टेन तो मैक्सिमम साइज है, अब ये यूज़र के ऊपर है कि यूज़र कितने एलिमेंट्स देना चाहता है। अब जैसे ये डिक्लेरेशन होगा ना, तो अब जहाँ पर भी मेमोरी, मतलब मेमोरी में स्पेस फ्री होगा इतना, कितना ten into four forty bytes जितना, वहाँ पर इस अरे को क्या हो जाएगी, मेमोरी असाइन हो जाएगी, ठीक है। तो ये हो गया, सपोज हंड्रेड से अवेलेबल है, तो ये हो गया हमारा मार्क्स का ज़ीरो। अब यहाँ पे मैं पूरा मार्क्स नहीं लिख पाऊंगी, इसीलिए मैं एम ही लिख रही हूँ, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, मैं सीधे ज़ीरो लिख रही हूँ। अब आप समझ जाना कि ये क्या है, मार्क्स की ज़ीरो लोकेशन है। प्रीवियस वीडियो में ये सारी चीज़ें मैं एक्सप्लेन कर चुकी हूँ।
फिर ये है हमारी मार्क्स की सेकेंड लोकेशन, ठीक है? ये है हमारी, सॉरी ये ज़ीरो थी, ये फ़र्स्ट, ठीक है? ये है, इसका एड्रेस क्या होगा? 104 होगा, इसका एड्रेस क्या होगा? 108 होगा, इसका एड्रेस क्या होगा? 112 होगा। तो इस तरह से मुझे कितनी मिल जाएँगी? 10 बाइट्स जितना स्पेस मिल जाएगा। तो ये हमारी फ़र्स्ट लोकेशन है जो कि 4 बाइट से मिलके बनी है, ये सेकेंड लोकेशन जो कि 4 बाइट से मिलके बनी है। इसी तरह से टोटल मुझे 10 लोकेशंस मिल जाएँगे। हर एक लोकेशन की साइज क्या होगी? 4 बाइट्स होगी। तो यहाँ पर ये क्या है? 2, यहाँ पर क्या आ जाएगा? 3। ऐसा मैं क्यों लिख रही हूँ? क्योंकि अरे की इंडेक्सिंग 0 से स्टार्ट होती है। तो ये अगर मैंने यहाँ पे 0 लिखा है मतलब ये मार्क्स की जीरो लोकेशन, हमारे लिए वो क्या है? फर्स्ट लोकेशन है, ठीक है? क्योंकि हमें नहीं पता कि अरे की जो इंडेक्सिंग है, मतलब हम एक नॉर्मल यूजर हैं, तो हमें नहीं पता कि हाँ अरे की इंडेक्सिंग जीरो से स्टार्ट होती है। हम तो क्या बोलेंगे, फर्स्ट स्टूडेंट के मार्क्स यहाँ स्टोर होंगे, सेकंड स्टूडेंट के मार्क्स यहाँ स्टोर होंगे। हमारे लिए थोड़ी ना कोई जीरो स्टूडेंट होता है, ठीक है? इसी तरह से टोटल कहाँ तक हो जाएगा? टोटल यही चीज कहाँ तक चलने वाली है? 9 तक मैक्सिमम चलने वाली है। तो हमारी जो लास्ट लोकेशन होगी वो क्या होगी? नाइन्थ वाली होगी, ठीक है? 0 से लेकर 9 तक हमारा अरे का एग्जिस्टेंस होगा, ठीक है? ये तो हुआ अरे को स्पेस मिला। अब अगर हमें जो एलिमेंट स्टोर करने हैं, हम यूजर से पूछना चाहते हैं कि कितने स्टूडेंट्स के मार्क्स आप स्टोर करना चाहते हो, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा आएगा प्रिंट एफ स्टेटमेंट। तो यहाँ पे मैं पी एफ लिख रही हूँ, इसका मतलब प्रिंट एफ ही है, ठीक है। और यहाँ पे एंटर साइज, क्या बोलूँगी मैं, एंटर साइज या नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे क्या लिखा हमने, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, ठीक है। तो अब अब ये रन कैसे होगा ये भी हम बाद में देखते हैं। तो ऑब्वियसली हम यूजर से पूछ रहे हैं तो उसको हमें कहीं स्कैन भी करना है, स्टोर भी करना है। तो अब यहाँ पे हम लिखेंगे स्कैन एफ और यहाँ लिखा हमने परसेंट डी और वो जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं हम एन के अंदर, एन के एड्रेस के अंदर स्टोर करना चाहते हैं, ठीक है। तो जब हमने ये डिक्लेयर किया था तो एन नाम का ये वेरिएबल डिक्लेयर हुआ, आई नाम का भी एक ये वेरिएबल डिक्लेयर हुआ था, ठीक है। इसके बाद में अब हमें क्या करना है, तो सपोज यहाँ पर n की वैल्यू यूजर ने 5 दी या 3 दी, ठीक है, या 4 दी, ठीक है। तो n के अंदर क्या स्टोर हो जाएगा, 4। इसको हम फिर से एक बार रन करेंगे, ठीक है। तो मैं क्या चाहती हूँ, क्योंकि यूजर ने क्या बोला है कि उसको ओनली 4 स्टूडेंट्स के ही मार्क्स स्टोर करने हैं, मतलब यहाँ, यहाँ, यहाँ और यहाँ 4 स्टूडेंट्स के ही मार्क्स स्टोर करने हैं। तो हमारा जो लूप है वो कहाँ तक चलना चाहिए, तो अब हमारा, अब क्योंकि उसको 4 स्टूडेंट्स के मार्क्स स्टोर करने हैं तो वो 4 स्टूडेंट्स के मार्क्स एंटर करेगा, तो हमें 4 बार स्कैन एफ स्टेटमेंट भी लिखना है। तो क्या हम 4 बार स्कैन एफ स्टेटमेंट लिखें? नहीं, तो उसके लिए भी हम क्या चलाएंगे, लूप चलाएंगे। तो पहले हम कन्वीनियंस के लिए यहाँ पे यूजर से बोलेंगे एंटर एलिमेंट्स, कितने एलिमेंट्स, तो यहाँ पर लिखेंगे एंटर परसेंट डी एलिमेंट्स, क्या लिखेंगे, परसेंट डी एलिमेंट्स। अब यहाँ पे परसेंट डी का मतलब क्या है, तो परसेंट डी का मतलब क्या है, एन, ओके। तो अब इस स्टेटमेंट की जगह आउटपुट क्या आएगा, एंटर, परसेंट डी की जगह क्या आ जाएगा, एन, मतलब 4 एलिमेंट्स। हमने ये चीज यूजर को बोल दी, भाई आपने ही तो बोला था मुझे 4 स्टोर करने हैं, ठीक है। अब चलेगा हमारा लूप।
तो for i is equals to zero से लेकर, क्योंकि फोर एलिमेंट्स बोला है तो आई लेस देन फोर या आप लेस देन और इक्वल टू थ्री लिखिए, बात एक ही होगी ओके और यहाँ लिख दिया हमने आई प्लस प्लस अब क्या आएगा हमारा? स्कैन एफ स्टेटमेंट आएगा। तो अब यहाँ हम लिखेंगे स्कैन एफ अब क्योंकि एक ही स्टेटमेंट है, इसलिए यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है? फिर हमने यहाँ पे क्या लिखा? परसेंट डी क्यों? क्योंकि हर एक मार्क्स क्या होंगे? इंटीजर ही होंगे। और जो मार्क्स है वो कहाँ स्टोर हो जाने चाहिए? एम परसेंट और यहाँ लिखा हमने मार्क्स की आईथ लोकेशन पे वो स्टोर हो जाने चाहिए, ठीक है? तो पहले हम इतने पोर्शन को रन करते हैं, इसके बाद हम देखते हैं कि यही मार्क्स प्रिंट कैसे होंगे। जैसा कि मैंने बताया, पहले आउटपुट में क्या आएगा? एंटर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स तो आउटपुट में क्या आएगा? एंटर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ये आउटपुट में आ गया। इसके बाद क्या आने वाला है? तो इसके बाद में क्योंकि स्कैनएफ स्टेटमेंट है तो कंट्रोल तब तक रुक जाएगा जब तक यूजर कोई नंबर एंटर नहीं करता है। तो यूजर ने सपोज फोर एंटर किया, क्या एंटर किया? फोर एंटर किया, तो वो फोर कहाँ जाके स्टोर हो जाएगा? एन के एड्रेस पर, एन के एड्रेस पर फोर स्टोर हो गया। फिर नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या है? एंटर परसेंट डी एलिमेंट्स, मतलब परसेंट डी की जगह क्या आ गया? एन, तो एंटर फोर एलिमेंट्स। तो नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या है? एंटर फोर एलिमेंट्स, मतलब आउटपुट का, ठीक है। तो एंटर फोर एलिमेंट्स। अब यहाँ पे हम लूप चला रहे हैं। आई की वैल्यू क्या है? सबसे पहले जीरो, आई की वैल्यू क्या है? जीरो, ठीक है, क्योंकि ये इनिशियलाइजेशन पार्ट है फॉर लूप का। Zero is less than four, condition true, तो हम यहाँ पे आएंगे, स्कैनएफ स्टेटमेंट वेट करेगा जब तक यूजर कुछ एंटर नहीं करता है। तो यूजर ने सपोज एंटर किया 25, तो 25 कहाँ जाके स्टोर होगा? मार्क्स के सबसे पहले आई मतलब जीरो, तो मार्क्स की जीरो थी, मार्क्स की जीरो लोकेशन के एड्रेस पे जाके क्या स्टोर हो जाएगा? 25 स्टोर हो जाएगा। इसके बाद क्या हुआ? आई की वैल्यू क्या हुई? इंक्रीमेंट होके क्या हो गई? वन हो गई। तो आई की वैल्यू अब क्या हो गई? वन हो गई। One is less than four, condition क्या है? ट्रू है, कंडीशन ट्रू है। हम अंदर आएंगे, वापस स्कैनएफ स्टेटमेंट है, तो यूजर ने सपोज 32 एंटर किया तो वो कहाँ पे स्टोर होगा? अब आई की वैल्यू क्या है? वन है, तो मार्क्स की फर्स्ट लोकेशन के एड्रेस पे जाके 32 स्टोर हो जाएगा। फिर से आई की वैल्यू क्या हुई? इंक्रीमेंट हुई। आई की वैल्यू अब इंक्रीमेंट होके क्या हो चुकी है? टू हो चुकी है। कंडीशन क्या है? ट्रू है। Two is less than four, condition true है। फिर से हम अंदर आए, स्कैनएफ स्टेटमेंट है, यूजर ने एंटर किया 37, क्या एंटर किया? 37 एंटर किया। आई की वैल्यू अब क्या है? आई की वैल्यू अब है टू, तो मार्क्स की सेकंड लोकेशन के एड्रेस पे जाके क्या स्टोर हो जाएगा? 37 स्टोर हो जाएगा। इसके बाद में फिर से आई की वैल्यू इंक्रीमेंट होके क्या हो गई? थ्री हो गई। Three is less than four, condition true.
अब मार्क्स की थर्ड लोकेशन के एड्रेस पे जाके क्या स्टोर हो जाएगा, यहाँ पे स्कैनर स्टेटमेंट है तो यूजर ने एंटर किया 40, तो वो 40 जाके या सपोज अब यूजर ने एंटर किया है 20, तो 20 कहाँ पे स्टोर हो जाएगा, यहाँ स्टोर हो जाएगा। अब आई की वैल्यू इंक्रीमेंट होके क्या हो गई, 4 हो गई। क्या हो गई, 4। 4 is less than 4, condition क्या है, फॉल्स है, तो अब हम इस लूप से बाहर। तो अभी तक हमारा कितना काम हो चुका है, हमने अरे डिक्लेयर किया, अरे डिक्लेयर करने के बाद यूजर से साइज पूछी, साइज पूछने के बाद अब ये साइज का मतलब क्या है, अरे की ये तो मैक्सिमम साइज हमने डिक्लेयर की थी, जरूरी थोड़ी है कि यूजर को हमेशा इतने ही स्टूडेंट्स के मार्क्स को स्टोर करना है, ठीक है। तो यूजर ने बोला नहीं मुझे तो फोर ही स्टूडेंट्स के मार्क्स को स्टोर करना है, तो फोर बार यूजर से मार्क्स पूछे गए और उनको उनकी रेस्पेक्टिव लोकेशंस पे स्टोर कर दिया गया। अब बात आती है इनको हम प्रिंट कैसे करेंगे, तो प्रिंट के लिए यूज क्या होता है, प्रिंट एफ स्टेटमेंट। तो हम यहाँ तो कितनी बार, चार बार प्रिंट एफ स्टेटमेंट यूज कर लें, या बेटर क्या है हम लूप यूज कर लें। तो फिर से हमारा क्या यूज होगा, लूप यूज होगा। तो यही लूप हमें रिपीट करना है for I is equals to zero. आपको लगेगा भाई आई हमने यहाँ ले लिया, वापस यहाँ ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं, क्योंकि आई फिर से हम जीरो से इनिशियलाइज कर रहे हैं। तो I is equals to zero to I is less than four I plus plus, और फिर अब यहाँ पर हम स्कैन एफ की जगह कौन सा स्टेटमेंट लिख देंगे, प्रिंट एफ स्टेटमेंट लिख देंगे, ठीक है। अब आपको थोड़ा और यूजर फ्रेंडली प्रोग्राम बनाना है तो आप एक और काम कर सकते हो, इस लूप के ऊपर क्या लिख सकते हो, एक प्रिंट एफ स्टेटमेंट एलिमेंट्स are, क्या लिख सकते हो, प्रिंट एफ एलिमेंट्स आर, भाई एलिमेंट्स ये हैं। तो आपका जो आउटपुट है सीधे जो है ये नंबर्स प्रिंट ना होके क्या होगा, पहले एक मैसेज आएगा एलिमेंट्स आर और फिर ये प्रिंट होंगे, और यहाँ पे बैकस्लैश एन भी लगाना ताकि आपको जो आउटपुट है वो क्या है नेक्स्ट लाइन में आए, ठीक है। तो फिर से यही काम होगा, आई इज इक्वल्स टू क्या हो गया, फिर से जीरो हो गया, आई की वैल्यू फिर से क्या हो गई zero, zero is less than four, condition true. हम अंदर आएँगे, प्रिंट एफ स्टेटमेंट में क्या है, हम क्या प्रिंट करवाना चाह रहे हैं, मार्क्स की जीरोथ लोकेशन। क्यों, क्योंकि आई की वैल्यू फिर से क्या हो गई है जीरो, तो मार्क्स की जीरोथ लोकेशन। अब यहाँ पे हमने एम परसेंट नहीं लिखा, एम परसेंट लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, एड्रेस प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। तो हमने क्या लिखा है, मार्क्स की जीरोथ लोकेशन पे जो भी होगा दैट इज ट्वेंटी फाइव क्या हो जाएगा, प्रिंट हो जाएगा। इसके बाद फिर से आई की वैल्यू इंक्रीमेंट होके क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी, और फिर क्या प्रिंट हो जाएगा, मार्क्स की फर्स्ट लोकेशन पे जो है वो प्रिंट हो जाएगा, और इसी तरह से ये लूप चलेगा, ठीक है। अब आप इस प्रोग्राम को यहीं पे इतना काम हो गया, फिर रिटर्न जीरो करके और यहीं पे क्या कर सकते हो, एंड कर सकते हो। लेकिन अब मुझे इसमें एक और मॉडिफिकेशन करना है। एलिमेंट्स लेने के बाद मुझे सारे एलिमेंट्स प्रिंट नहीं करने, मुझे क्या करना है, मैक्सिमम एलिमेंट, इनमें सबसे बड़ा जो एलिमेंट है उसको क्या करना है, प्रिंट करवाना है। तो पहले हम उसका लॉजिक समझते हैं, फिर इसी प्रोग्राम में हम क्या करेंगे, थोड़े से चेंजेस कर देते हैं, ठीक है। हमने यहाँ तक तो कर दिया, कहाँ तक हमने काम कर दिया, यूजर से एलिमेंट्स ले लिए, ये स्कैनएफ स्टेटमेंट की हेल्प से। यहाँ तक तो हमारा काम हो गया। अब हमें क्या करना है, इनमें से सबसे बड़ा एलिमेंट ढूंढना है, ठीक है। अब आपको अगर बहुत सारे अगर दे दिए हैं उनमें से सबसे बड़ा चाहिए तो आप क्या करते हो, सबसे पहले अज्यूम करते हो कि शायद ये सबसे बड़ा है, ठीक है, इसको सबसे बड़ा अज्यूम कर लिया। उसके बाद नेक्स्ट एलिमेंट पे जाओगे और कंपेयर करोगे इसको और इसको, लेकिन आपको क्या मिला, नहीं ये सबसे बड़ा है, मतलब इन दोनों में से ये बड़ा है। तो अब आप मैक्स में किसको अज्यूम कर लोगे, 32 को अज्यूम कर लोगे। फिर आप इसी को अगले से कंपेयर करोगे। तो अब हम क्या करते हैं, पहले कोड लिखते हैं, उसके बाद हम क्या करते हैं, इसको ड्राई रन करके देखते हैं। प्रोग्राम को देखने से पहले एक और चीज़ जो मुझे बतानी थी कि यहाँ पे जो मैंने i is equals to zero to i is less than four लिखा है वो लिखने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे आप क्या लिखोगे, i is less than n, क्योंकि एन की वैल्यू वैसे ही फोर है, तो जितनी एन की वैल्यू होगी उतनी ही बार क्या चलेगा वो हमारा लूप चल। इसी तरह से आपके प्रिंटफ वाले में भी आपको क्या लिखना है, लेस देन एन तक उस लूप को क्या करना है, चलाना है, ठीक है। अब हम कहाँ पे आते हैं, हाँ, हमें क्या करना है, मैक्सिमम एलिमेंट को क्या करना है, फाइंड करना है, सबसे बड़े एलिमेंट को क्या करना है, फाइंड करना है। तो यहाँ पर हमें एक मैक्स नाम के वेरिएबल को डिक्लेयर करना पड़ेगा। तो यहाँ पे एक मैक्स नाम का वेरिएबल भी क्या हो जाएगा, डिक्लेयर हो गया। ओके, इसको भी कुछ स्पेस मिल जाएगी। अब हमने यहाँ पर, यहाँ तक यूजर से हमने एलिमेंट्स पूछ लिए थे, ठीक है। अब हमने क्या लिख दिया, मैक्स के अंदर असाइन कर दिया मार्क्स की जीरोथ लोकेशन वाला एलिमेंट। तो मार्क्स की जीरोथ लोकेशन वाला एलिमेंट मतलब 25 असाइन कर लिया। क्यों? क्योंकि हमें अभी आगे के एलिमेंट्स तो पता नहीं है, तो हम अज्यूम कर रहे हैं कि यही सबसे बड़ा एलिमेंट है, ठीक है। लेकिन हमें बाकी के एलिमेंट से कंपेयर भी करना है, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक के एलिमेंट से हमें इसको कंपेयर भी करना है। तो अब हमारा जो फॉर लूप चलेगा वो i is equals to one से लेकर चलेगा। क्यों i is equals to one से चलेगा? क्योंकि जीरोथ वाला तो हमने अज्यूम कर लिया है कि वो बड़ा है, तो अब हमें कंपेरिजन्स जो करने हैं वो यहाँ से लेकर यहाँ तक करने हैं, ठीक है। तो अब i is equals to one, condition क्या है, ट्रू है। अब हम लूप की बॉडी के अंदर आएंगे। अब हमें क्या करना है, कंपेयर करना है किसको, तो if max is less than, max जो है वो छोटा है किससे, मार्क्स की आईथ लोकेशन से। किससे, मार्क्स की आईथ लोकेशन से। अगर ऐसा कुछ है तो हमें क्या करना है। तो अब हम आगे क्या करते हैं, हाँ यहाँ पे इसकी इस इफ ब्लॉक की बॉडी स्टार्ट हुई, इस इफ की बॉडी स्टार्ट हुई। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे लिख देना है max is equals to marks का आई। क्या लिख देना है, मार्क्स का आई। अब ये कैसे वर्क करेगा अभी हम अच्छी तरह से इस चीज को समझते हैं, ठीक है। इसके बाद में हम क्या करेंगे, इस इफ की क्लोजिंग करेंगे और फिर हम उस फॉर लूप की क्लोजिंग करेंगे। यहाँ पे आप ये ब्रैकेट नहीं भी लगाते तो काम चल जाता है, ठीक है। तो पहले हम देखते हैं कैसे रन होगा। सबसे पहले मैक्स के अंदर क्या आ गया था, 25 आ गया था। आई की वैल्यू क्या हुई, 1, 1 is less than 4, condition क्या है, ट्रू है। हम यहाँ पर आए, मैक्स मतलब 25, 25 is less than marks की आईथ लोकेशन मार्क्स की आईथ लोकेशन मतलब मार्क्स की कौन सी लोकेशन क्यों? क्योंकि आई की वैल्यू क्या है अभी? वन है मतलब मार्क्स की फ़र्स्ट लोकेशन तो मार्क्स की फ़र्स्ट लोकेशन पे क्या है? 32 है। तो क्या 25 छोटा है क्या 32 से? हाँ 25 तो छोटा है मतलब हमने जो मैक्स अज्यूम किया था, वो क्या है? इससे छोटा है। इसका मतलब अब क्या होना चाहिए? मैक्स के अंदर क्या आ जाना चाहिए? मार्क्स की आई मतलब फ़र्स्ट लोकेशन वाला एलिमेंट आ जाना चाहिए। तो क्या आ जाएगा? मैक्स के अंदर क्या आ जाएगा? 32 आ जाएगा। ओके इसके बाद में क्या हुआ? फिर से देखो, अब इस इफ़ की क्लोजिंग है, ये किसकी क्लोजिंग है? इस फॉर लूप की क्लोजिंग है। तो बाहर आने से पहले हमारा इटरेशन परफॉर्म होगा, आई की वैल्यू क्या हो जाएगी? टू हो जाएगी। तो अब हम क्या करेंगे? ये कंडीशन क्या है? ट्रू है, अंदर आएँगे। अब हमारा मैक्स क्या है? थर्टी टू है। क्या है? थर्टी टू है। मार्क्स की आईथ लोकेशन मतलब मार्क्स की सेकंड लोकेशन पे अभी क्या है? तो मार्क्स की सेकंड लोकेशन पे क्या है? मार्क्स की सेकंड लोकेशन पे 37 है। क्या है? 37 तो 32 is less than 37 32 is less than 37 condition क्या है? ट्रू है। मतलब हमें इस मैक्स से भी बड़ा कुछ मिल चुका है। तो अब मैक्स के अंदर क्या आ जाएगा? मार्क्स की आई मतलब सेकेंड लोकेशन वाला एलिमेंट आ जाएगा। तो सेकेंड लोकेशन पे क्या है? 37 तो मैक्स की जगह क्या आ जाएगा? मैक्स में क्या आ जाएगा? 37 आ जाएगा। मतलब अभी तक सबसे बड़ा कौन है? 37 है। फिर से इन दोनों की क्लोजिंग हो रही है। आई की वैल्यू इंक्रीमेंट होके क्या हो गई? Three three is less than four condition क्या है? ट्रू है। कंडीशन ट्रू है, हम अंदर आएँगे। मैक्स में अभी क्या है? थर्टी सेवन है। Thirty seven is less than marks की आई मतलब थर्ड लोकेशन पे क्या है? ट्वेंटी है। तो अब बताओ कंडीशन ट्रू है या फॉल्स है? Thirty seven is less than twenty क्या थर्टी सेवन छोटा है क्या ट्वेंटी से? नहीं है। तो इसका मतलब ये इफ़ की ये जो कंडीशन क्या हो गई? फॉल्स हो गई तो हम इस स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट अब नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि ये जो नेक्स्ट एलिमेंट है मतलब हमने जो मैक्सिमम अज्यूम कर रखा है, वो इससे क्या है? बड़ा ही है, ठीक है? तो अब हम इससे बाहर आएँगे, आई की वैल्यू क्या हुई? इंक्रीमेंट होके फोर हो गई। लेकिन अब कंडीशन क्या हो चुकी है? फॉल्स हो चुकी है। मतलब हम इस लूप से बाहर आए, हमें सबसे बड़ा एलिमेंट मिल चुका है जो कि मैक्स के अंदर है, ठीक है? तो हम लूप से बाहर आएँगे। अब हमें सिंपली क्या करना है? इस एलिमेंट को प्रिंट करना है। तो हम क्या लिखेंगे? प्रिंट एफ़ स्टेटमेंट लिखेंगे और क्या लिखेंगे? मैक्स इज़ या मैक्सिमम इज़ परसेंट डी, ठीक है? परसेंट डी मतलब यहाँ पे हमें क्या लिखना है? मैक्स लिखना है। तो आउटपुट में क्या आ जाएगा? मैक्स इज़ और 37 ये क्या आ जाएगा? हमारा आउटपुट आ जाएगा। तो आप ये दोनों प्रोग्राम्स को रन करके देखिएगा तो इससे आपके पूरे कंसेप्ट्स क्लियर हो जाएँगे।